जबू कश्मीर में लोग तंतर की हत्ता करना बंकराओ जएन के असेबली को डिजाल कराओ जबू कश्मीर विधाल समा को भंकराओ जबू कश्मीर विधाल समा को भंकराओ जएन के असेबली को डिजाल कराओ जिन्दाबाद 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 चैन के सब्ली को डिसल्ग करो किष्मीर असमीन को बंग करो किष्मीर असमीन को बंग करो जेन के समली को बंद करो पर नो शाही नेट चलेगी जान कपड़ की राज नित्री जान के राज नित्री जान के समली को डिजाल करो जाड़ो जाड़ो कि अजए नहीं चले गई कर एंगे नहीं करेंगे तरह परदाबाद अभी आएगा चेंड के सम्मीर विदान समा को भंक करो चेंड के सम्मीर विदान समा को भंक करो चेंड के सम्मीर विदान समा को भंक करो बढ़ को किश्मीर में लॉक्टाब तरकी हधिया करना बच्राइब किण्टार करो आट करो किश्मीर विदान सबन करो केंद सेकार मुर्दाबाद मुर्दाबाद किण्टार करो बुदाफ्वाद। इसम्मीर का बंड करो किवो कश्मीर स्मीली को बंड करो किवो कश्मीर असम्मीली को फॉरन डिसालब करो तेखे जमु किश्मीर में असेंबली को सिस्पेंड हुए चार महीने हो चुके इतने लंबे अंतराल के लिए असेंबली को सिस्पेंड नहीं रखा जा सकता है और हिंदुस्तान में कोई भी मिसाल ऐसी नहीं मिलेगी जहां किसी असेंबली को इतने लंबे अंतराल के लिए सिस्पेंड रखा गया हो ऐसी परस्ठितियों में जहां कोई भी पार्टी या कंबिनेशन और पॉलिटिकल पार्टी सरकार बनाने की स्थितिय में नहीं है ये काईदा का उलंगन है, कानून का उलंगन है, नियमो का उलंगन है, Constitutional Provisions का उलंगन है, Presidents का उलंगन है हमने गवर्नर महोदे को एक आटियाई लगाई थी कि ये किस कानून के तहत इतने लंबे अंतराल के लिए असेंबली को सिस्पेंडिड एनिमेशन में रखकर विधायकों को तमाम सुविधायें दी जा रही है उनका जवाब आया कि मैंने ला डिपार्टमेंट को लिखा है वो आपको जवाब देगा जब ला डिपार्टमेंट से पूछा गया तो वो कहते हमारे पास कोई जवाब नहीं है हम इसका कोई जवाब नहीं दे सकते हैं जिस तरीके से कानून की धजियां उड़ रही हैं जमो किश्मीर में ये authoritarian autocratic rulers अपने ज्याती मुफाद के लिए political interest के लिए कानून के साथ जो खिलवार लगातार कर रहे हैं ये भी एक बहुत बड़ा कारण है जो रियास्त के अंदर हालाद दिन प्रती दिन जो है बत्तर होते जा रहे हैं अगर इस assembly को जल्द से जल्द dismiss नहीं किया गया डिजॉल्व नहीं किया गया तो पैंतर्स पार्टी इस महीम को चम्मू से लेकर दिल्ली तक ले जाएगी पारलिमेंट के बाहर पर दर्शन होंगे यूनियन हॉम मिनिस्टर के बाहर पर दर्शन होंगे और राश्टर पती महोदे से अपील करना चाहते हैं हम के कानून के उस उलंगिन को रोक लीजिए महरबानी करके और जो लोग गहर कानूनी तरीके से अपनी स्यासी रोटिये सेखने की कोशिश कर रहे हैं उनके उपर अंकुष लगाएए वरना पैंथर्स पार्टी एक बहुत बड़ी महीम पूरे मुलक के अंदर जो है वो खड़ा करेगी पैंथर्स पार्टी